कुछ अलग सा है कारोबार उसका, तपती धूप कड़कती ठंड, आंधी तूफान लेते हैं इम्तिहान उसका। तल्ख है कुदरत के तेवर सारे मगर लजीज मीठे आमों सा है मिजाज उसका। नमस्कार, खम्मा गणी, राम राम साहब। आम कुदरत का दिया हुआ एक नायाब तोहफा है। इस आम की लगभग डेढ़ हजार किस्में पाई जाती हैं और उनमें से हजार से ज्यादा किस्में हिंदुस्तान की सरजमी पर उगती हैं। आम हमारा राष्ट्रीय फल है, हमारी विविधता में एकता का प्रतीक है। कहीं ये रसाल है, कहीं समर बहिश्त, कहीं किशन भोग, किसी के लिए हर दिल अजीज है तो कोई इसे मिठुआ कहकर पुकारता है। हमारी संस्कृति में आम वृक्ष यानी आम के पेड़ का जिक्र एक ऐसे पेड़ के रूप में किया गया है जो सदा हरा रहता है। कालिदास ने अपनी रचना मेघदूतम में इसका इस्तेमाल प्रतीक के तौर पर किया है। वो पर्वत को आम्रकूट, आम की बोरों को मदन बाण और फल को प्रेम की परिपक्वता का प्रतीक मानते हैं। आम के आम गुठलियों के दाम कहावत दरअसल इसी बात से निकली है कि आम के पेड़ की हर चीज उपयोग की है। आम की मेडिसिनल वैल्यू यानी औषधीय गुणों के संदर्भ चरक संहिता में भी मौजूद है। और सबसे खास बात, आम की एक ऐसा फल है जिसने गालिब जैसे मशहूर शायरों की शायरियों में भी अपनी जगह बनाई है। आज हम भी एक खास आम की बात करने जा रहे हैं, एक ऐसा आम जो बारह मास उपलब्ध है और ये किस्म विकसित करने वाले किशन, किसान श्री किशन सुमन आज हमारे साथ मौजूद हैं। आज हम आपको बारह मासी आम से जुड़ी शंकाओं का समाधान करेंगे और हमारे इस कार्यक्रम में हमारे सहभागी हैं समाधान टेक्नो खेती। तो लीजिए प्रारंभ करते हैं। राम राम साहब। जी हाँ, जब आम की दीवानगी है तो आम के लिए अब हमें गर्मियों का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। आम के लिए अब हमें इस मौसम का इंतजार नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि आपकी सुविधा के लिए, आपकी इस आम की दीवानगी को देखते हुए हमारे किसान भाई ने आपके लिए सदाबहार आम की किस्म ही विकसित कर दी। वो इतनी अच्छी किस्म विकसित की है कि उसका स्वाद राष्ट्रपति भवन तक पहुंच चुका। जी हाँ, आज हमारे साथ मौजूद हैं श्री किशन सुमन, जो कि Kota से हमारे बीच पधारे हैं और ये बताएंगे कि किस प्रकार से उन्होंने अपनी इस आम की किस्म को विकसित किया है। श्री किशन जी, सबसे पहले तो आपका हमारे स्टूडियो में स्वागत, अभिनंदन, और हमारे टीवी पर बैठे सभी दर्शकों की तरफ से, सभी किसान भाइयों की तरफ से आपको राम राम सा। किशन जी, नर्सरी का आप व्यवसाय करते थे, आप बीएससी फर्स्ट ईयर तक पढ़े हुए हैं। कहां से सोचा आपने कि आम के लिए कुछ ऐसा किया जाए, आम के दीवानों के लिए एक ऐसी किस्म विकसित की जाए कि आप उन्हें साल भर आम खाने का मौका दे सकें?
हाँ सर, ये मैंने ऐसे करा सर।
जी।
पहले पढ़ाई करता था मैं, घर वाले खेती करते थे।
जी।
मैं भी मेरा भी खेती करने का नंबर आया सबसे बड़ा होने के नाते, तो मैंने खेती करना शुरू किया।
जी।
तो खेती में हम परंपरागत फसलें करते थे, उसमें गेहूं लगाना, चावल लगाना, पर उसमें सर ऐसा होता था, बारिश कभी तो बारिश होगी, फसल कटी पड़ी है, बारिश होगी, कभी ओला गिरते थे, कभी क्या होता है, और इनसे बचाने के बचा कर भी जब मार्केट में ले जाते थे वही रेट मिलता था, उसी दिन जो रेट होता था, तो उससे मैं संतुष्ट नहीं था सर।
जी। जी हाँ। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
फिर मैंने सोचा अपन को कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे प्राकृतिक प्रकोप भी नहीं हो। खेती तो करना ही है, खेती अच्छी चीज़ है, खेती करना चाहिए, तो खेती में क्यों नहीं ऐसा करना चाहिए जिससे प्राकृतिक प्रकोप भी नहीं हो और रेट भी रोज़ का रोज़ रेट मिले।
जी। जी। जी।
तो मेरा जो है सब्जियों की तरफ रुझान गया, सब्जियों की खेती करना शुरू किया मैंने।
जी। हम्म, हम्म।
सब्जी में मैंने सभी तरह की सब्जियां बोई, भिंडी, लौकी, तुरई, करेले, सब सब तरह की सब्जियां करी, पर उसमें भी मैं संतुष्ट नहीं हो पाया।
जी।
उसमें कारण ये था, दवाइयाँ बहुत ज़्यादा लगती थी, कीड़े बीमारी बहुत ज़्यादा लगते थे, तो उनको मारने के लिए दवाइयाँ लगाई जाती थी।
जी हाँ।
वो दवाइयाँ मनुष्य के लिए बहुत नुकसानदायी रहती थी, तो वहाँ भी मैं संतुष्ट नहीं हो पाया।
जी।
फिर मैंने सोचा इसको छोड़ के भी खेती तो ऐसा ही करना है जिसके रोजी इनकम मिले और प्राकृतिक प्रकोप नहीं हो, वो दिमाग में था ही।
जी। हम्म।
तो मैंने फूलों की तरफ रुझान किया।
बहुत बढ़िया।
फूलों में मैंने गुलाब की खेती करना शुरू किया, मोगरे की खेती कर मोगरे की खेती भी करा, उसके साथ सीजनल भी लगाए, सीजनल फूल जिसमें नौरंगा होता है, जाफरी होती है, ग्लाइडे होता है।
हम्म। जी। हम्म।
तो उसमें मैं जो चाह रहा था वो कुछ हद तक तो हो गया, जैसे प्राकृतिक प्रकोप नहीं होता था, कोई बारिश हो ओले गिरो तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता था।
हम्म, हम्म, हम्म।
इनकम डेली होती थी, डेली फूल तोड़ो, डेली बाजार में ले जाते थे, रेट नई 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 रेटें मिलती थी।
जी।
तो उससे मैं कुछ संतुष्ट हुआ, अच्छा लगा। मैंने मेरा एक जो सोचा था वो कुछ हद तक सही होता जा रहा है।
जी।
उसी में एक ऐसा हुआ, जब गुलाब की खेती कर ही रहा था, उसी दरमियान मेरे को आया कि इसमें इस गुलाब पे देसी गुलाब को ग्राफ्टिंग करके अलग अलग रंग के फूल तैयार किए जा सकते हैं, अलग अलग रंग की गुलाब बनाई जा सकती है।
हम्म, हम्म। जी। जी।
वो मैंने भी किया, मैंने ग्राफ्टिंग किया, इंग्लिश पौधे लाया, देसी पौधे लगाए, उन पे मैंने ग्राफ्टिंग की, बडिंग बोलते हैं उसमें, बडिंग होती है, आंख निकाल के, हाँ।
ठीक है। जी, बडिंग किया आपने, ठीक है। हम्म।
तो वो करते करते उसमें मैंने ऐसा प्रयोग किया, एक ही पौधे पे अलग अलग टहनी पे अलग अलग रंग के फूल खिल गए सब।
हम्म। ठीक है।
बडिंग करा मैंने अलग अलग रंग के फूल लाके उसकी कलम लाके उस पर लगाई, ग्राफ्टिंग कर दी।
जी हाँ। ठीक है। हम्म।
तो उसमें एक मन में उत्साह हुआ कि भाई अपने जो चाहा था वो कुछ हद तक सही होता जा रहा है।
हम्म, हम्म। जी।
तो मेरे को और आगे करने की लगन हुई। उसमें मैंने सोचा कि भाई अपने गुलाब पे तो कर लिया, एक एक रंग पे, एक एक ही पौधे पे तीन तीन चार चार रंग के फूल खिल गए।
जी।
उसी से दिमाग में आइडिया आया कि भाई अपन को फलों के पौधे पर भी काम करना चाहिए।
श्री कृष्ण जी, एक बार बीच में आपको रोकना चाहूंगा। एक फोन आया है बहुत दूर से, हमारे साथ में एक दर्शक हैं जो कि इस समय फोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। जी राम राम साहब।
हाँ राम राम जी।
जी,
मेरा नाम वो आम के बारे में बतला रहा हूँ सर और भी कोई फल के बारे में बतलाइए जो बारह मास फल देता क्या क्या करना पड़ेगा इसका पेड़ कहाँ मिलेगा?
कहां से बोल रहे हैं आप? कहां से बोल रहे हैं आप?
दुर्गापुर वेस्ट बंगाल।
दुर्गापुर वेस्ट बंगाल। बाबू मोशाय, आपको आम अच्छा लगा, अब आप चाहते हैं कि कोई और ऐसा फल बताया जाए जिसको बारह मास लगाया जा सकता है।
मेरे घर मेरे घर में भी आम का पेड़ है वो आम्रपाली आम्रपाली गाछ है।
जी जी, तो आप क्या जानना चाहते हैं?
जानना चाहता हूँ जो दिखा रहे गाछ कहाँ मिलेगा? हम लोग गाछ लगाना चाहते हैं खेती करना चाहते हैं।
अच्छा, ये पेड़ आपको कहां से मिल सकता है, ये जानना चाहते हैं आप?
जी सर।
श्री किशन जी बताइए, पश्चिम बंगाल से आपके पास सीधा सीधा फोन आया है दुर्गापुरा वेस्ट बंग, दुर्गापुर वेस्ट बंगाल से।
आपका सवाल बहुत अच्छा है सर, इसका जवाब मैं देना चाहूँगा। ये जो हमारी वैरायटी है सदाबहार, इसका हमारा पेटेंट इस पे, इसको हम ही बनाते हैं।
जी
तो ये हमारे गांव है गिरधरपुरा, तहसील लाडपुरा है, जिला Kota और Rajasthan है, वहाँ पे मिलेगा सर ये पौधा।
जी जी, आप अपना नंबर एक बार यहां पर अपना रिपीट कर दीजिए, एक बार नंबर बोल दीजिए जिससे कि आप तक, उन तक आपका नंबर पहुंच जाए और ये उसके बाद आपसे बात कर ले और आप उन्हें सदाबहार आम की पौध पहुंचा सकें। श्री कृष्ण जी, आप अपना नंबर बोल दीजिए।
हाँ सर, मेरा नंबर है अट्ठानवे उनतीस चौदह पच्चीस जीरो नौ।
जी हाँ, आप इस नंबर पर संपर्क करके आप इनसे बात कर सकते हैं और आम की इस पौध को पश्चिम बंगाल तक मंगा सकते हैं, पहुंचा सकते हैं।
पहुंचा सकते हैं सर, पहुंचाते हैं, जाता है कोरियर से जा रहा है, बहुत दूर दूर तक जा रहा है, चेन्नई, महाराष्ट्र, हर जगह जा रहा है।
आप पहुंचा देंगे? जी, बहुत अच्छी बात है। अब बताइए, अपना सफर आपने शुरू किया, आपने कहा कि गुलाब के पौधे आपने विकसित कर लिए अलग अलग रंगों के, फिर आम के बारे में आपने कैसे सोचा?
हाँ, उसमें आम के बारे में ऐसा सोचा कि भाई अब फलों पे भी काम करना चाहिए, तो फलों पे काम करना चाहिए तो किस पे काम करें?
हम्म जी जी
इसमें दिमाग में उस टाइम ये आया सवाल कभी काम करें तो किस पे करें, तो मैंने आम को चुना।
जी जी
उस आम को चुनने का कारण ये था, किसान लोग, किसान भाई हर साल आम की खेती करते हैं, हर साल उसमें खर्चा करते हैं, पर उनको खर्चे का वो औसतन वो नहीं मिल पाता था।
जी जी हाँ
एक साल फसल आती थी, एक साल नहीं आती थी।
जी।
इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैंने आम पे काम करना शुरू किया और मैंने सोचा आम की ऐसी कोई वैरायटी बनाई जाए जो हर साल फल दे, उससे किसानों का जो हर साल का खर्चा होता है वो बराबर कम से कम उसका खर्चा पानी तो निकले।
जी।
तो इसको ध्यान में रखते हुए मैंने आम पे काम करना शुरू किया। तो इसके लिए मैंने बाजार से जहाँ जो भी आम के जो गुठलियाँ बीज बोलते हैं उसको ला ला के मैंने लगाना शुरू किया।
ठीक है।
लगाते लगाते चलता रहा, पौधे उगे, उन पे दो साल बाद में, किसी पे दो साल बाद में, तीन साल बाद में फल फ्लावरिंग होना शुरू हो गया एक इत्तेफाक से, और ऑफ सीजन में आ गया फूल।
जी। हम्म
तो उस पौधे को मैंने वहाँ से अलग निकाला, अलग निकाल के उसका अच्छा पालन पोषण किया।
जी। जी।
पालन पोषण करके उसको जब उससे ग्राफ्टिंग करी मैंने दूसरे पौधों में, देसी पौधों में ग्राफ्टिंग कर करके इसको एक संशोधित वैरायटी कह सकते हैं, मैंने सिलेक्शन करके इसको संशोधित किया इस वैरायटी को।
जी। जी।
ऐसे करते करते मैं ग्राफ्टिंग करते करते बहुत टाइम बीत गया।
हम्म हम्म
अब जब पौधे तैयार हुए तो उनसे फल आना शुरू हुआ।
जी।
तो फल आना शुरू हुआ तो उसमें लगा मेरे को, मतलब मैंने देखा उनमें हर सीजन में फल आ रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
जब पौधा मैच्योर हो गया, बड़ा हो गया, विकसित हो गया, तो उस पर एक ही पौधे पे बड़े फल भी लग रहे हैं जो पकने की स्थिति में।
जी।
उसी पौधे पे दूसरे टहनी पे छोटा फल भी आ रहा है जो आगे बड़ा होगा, बड़ा फल बनेगा।
जी।
और उसी पौधे पे तीसरी टहनी पे फ्लावरिंग भी हो रही है, मतलब बोर भी आ रहा है।
जी हाँ।
तो ऐसा रेगुलर ऐसी वैरायटी बन गई जो रेगुलर फल देना शुरू कर दिया।
जी हाँ जी हाँ जी।
उसमें सर्दी, बरसात और ये गर्मी का इस पर कोई इफेक्ट नहीं था।
हाँ, नियमितकरण हो गया उसका एक तरह से कि बोर भी आ रहे हैं, फल पक भी रहे हैं और छोटे फल भी हैं, लगातार फल आना शुरू हो गया।
तीन हाँ रेगुलर हाँ लगातार फल आना शुरू हो गया। तो उससे उस टाइम मेरे को बहुत अच्छा लगा कि भाई अपन जो चाहता किसानों के लिए बहुत कुछ मतलब कर सकते हैं अपन कर, करा कि
जी। किशन जी, आपने मेहनत करी, आपने कई दिन तक उसका सब्र रखा, आपने कई सारे पेड़ लगाए, कुछ पेड़ अच्छे चले, कुछ पेड़ जल गए। अंततः आपको एक ऐसा पेड़ प्राप्त हुआ जो कि सदाबहार था, जो कि हर मौसम में आपको आम दे रहा था। यहाँ तक की बात समझ में आई, लेकिन उसके बाद आपने लोगों तक कैसे पहुंचा इस अपनी बात को? क्योंकि आप कर सकते थे कि आपने एक पेड़ लगाया, उसके बाद फिर इंतजार करते दो तीन और पेड़ का, लोगों तक कैसे पहुंची आपकी बात?
हाँ। इसमें एक बात छूट गई सर, मैं बताना चाहूँगा।
जी जी।
ये जो मैंने प्रयोग किया, मैंने इतनी लगन और इतनी मेहनत से काम किया इस पर लोगों ने तो मेरे को यहाँ तक बोल दिया था कि ये तो पागल हो गया, ये आम में लगा रहता है, इसमें क्या कमाएगा और क्या खाएगा।
जी। जी।
पर मैंने तो सोच रखा था कि अपन जो कर रहे हैं अच्छा काम कर रहे हैं, इसका जो मिलेगा फ़ायदा मिलेगा वो लेट हो जाएगा पर अच्छा मिलेगा। तो मेरे को वो सफलता मिली और ये अच्छा काम हो गया।
जी हाँ। जी हाँ। आपने तो सीधा सीधा प्रकृति से लड़ाई करी, क्योंकि आपका जो एक चुनौती थी वो यही थी कि प्रकृति के प्रकोप के कारण फसलें खराब हो जाती हैं और इस कारण से आप फसल उगा नहीं सकते।
हाँ सर।
तो आपने तो प्रकृति से ही चुनौती ले ली कि मैं एक ऐसी विकसित करूंगा आम जो कि जिस मौसम में नहीं होता उसमें भी आ जाएगा, और आप वाकई में उसमें सफल हुए। बिल्कुल सही कहा है किसी ने कि कोई लक्ष्य मनुष्य के हौसलों से बड़ा नहीं, हारा केवल वही जो लड़ा नहीं। ठीक उसी तरीके से श्री किशन सुमन जी ने भी अपना काम किया। सुमन जी, उसके बाद फिर आप कैसे आगे बढ़ते गए?
नहीं किया ना सर, इसमें किया वैज्ञानिकों ने तो हमारा जो बेल्ट है उसमें ये बता रखा है कि आम की खेती हो ही नहीं सकती।
जी।
वैज्ञानिकों का कहना है, जो कृषि वैज्ञानिक है वो कहते हैं आम का बेल्ट नहीं है, आम की खेती हो ही नहीं सकती।
हम्म।
फिर भी हमने लगन और मेहनत करके ये किया। आज
अब तक कितने पेड़ अब तक आपके लग चुके होंगे जो आपने पौध दी या जो आपसे लेकर गए या आपके खुद के पास में?
करीब तीन हज़ार पेड़ जा चुके मेरे यहाँ से। और हाँ सर, और हर जगह जाते हैं, अपने पूरे भारत में जा रहे हैं, भारत से बाहर भी जाते हैं, अमेरिका गए, इटली गए, लंदन भी गए, तो बाहर भी जा रहे हैं।
तीन हजार पेड़ आपके यहाँ से जा चुके हैं। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
और भारत से तो हर कोने कोने में मांग है इसकी, लोग बुक करवाते हैं, छः छः महीने तक उनका जो बुकिंग रहती है, फिर उसके बाद हम पौधे तैयार करके देते हैं,
अच्छा, आपके पास पौध के लिए बुकिंग रहती है इस समय छः छः महीने की।
बुकिंग रहती है सर।
तो जिन लोगों ने आपको कहा कि आप पागल हो, आप गलत दिशा में काम कर रहे हो, आप आम विकसित नहीं कर पाओगे, उनका आप क्या ख्याल है?
हाँ उनका अब सर
उन्हें आम भेजे आपने खाने के लिए?
हाँ सर भेजे ना, उनको भेजे और उनको। और जब मैं इस वैरायटी को लेकर राष्ट्रपति भवन में एक सुंडाराम जी करके हैं, उन्होंने हमारी बहुत मदद करी इस इसको लोगों तक, लोगों के नज़र में लाने के लिए उन्होंने हमारे साथ बहुत अच्छा किया।
जी। जी।
उन्होंने एनआईएफ से जुड़वाया हमको।
हम्म हम्म हम्म।
एनआईएफ वालों ने हमारी एक प्रदर्शनी लगवाई राष्ट्रपति भवन में, मुगल गार्डन में।
जी। जी।
वहाँ पे हमारे पौधे भी लगे और राष्ट्रपति जी ने भी उससे प्रभावित होकर सराहना करके चार पौधे वहाँ पे लगवाए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तब लोगों को लगा कि वास्तव में जो ये कर रहा था पागल, इसने जो करा बहुत अच्छा किया, आज राष्ट्रपति भवन तक अपनी वैरायटी पहुंची, इसकी वैरायटी पहुंची। तो हाँ।
आपकी जिद को सलाम किया, आपने सीधे सीधे प्रकृति से चुनौती ली। एक और दर्शक हैं इस समय जो आपसे बात करना चाहते हैं, आपसे रूबरू होना चाहते हैं, आइए बात करते हैं। राम राम साहब।
राम राम साहब।
जी।
हाँ ओम शंकर सुमन बोल रहा हूँ गिरदपुरा।
जी बोलिए।
हाँ जी बोले सर।
हाँ, ये कौन सर आम में कौन से सीजन में ज़्यादा अच्छे रहते हैं?
जी।
इनका स्वाद जो होता है आम का सदाबहार आम का किस मौसम में रहता है खाने के लिए?
हाँ, इसका स्वाद हर मौसम में सही रहेगा और इसका स्वाद आप उस आम से मिलता जुलता है जो अल्फांसो आम है अपना,
हाँ।
अच्छा।
जो भारत की टॉप वेराइटी है, उससे मिलता जुलता है इसका स्वाद है और इसका शेप भी उसी से मिलता जुलता है। स्वाद बहुत अच्छा है इसका।
जी हाँ, हापुस आम से इसका स्वाद मिलता है, हापुस आम से इसका रंग रूप मिलता है, इसका शेप मिलता है और वो आम इन्होंने विकसित किया और ये पूरी साल भर आराम से खाया जा सकता है। खैर फिलहाल आम से लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और जाकर आते हैं, आप देखते रहिए A1TV। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आज के इस खास कार्यक्रम जिसमें हम बात करने जा रहे हैं सदाबहार आम की। ब्रेक पर जाने से पहले श्री कृष्ण सुमन ने बताया कि किस प्रकार से उन्होंने इस आम की नस्ल को विकसित किया, इस किस्म को विकसित किया। अगर आप भी जानना चाहते हैं सदाबहार आम के बारे में कुछ भी, आपकी भी कोई शंका है तो उसके समाधान के लिए आप हमें जीरो एक सौ इकतालीस चार सौ इक्यावन इक्यावन जीरो तीन पर फोन करके सीधे हमारे एक्सपर्ट से संवाद कर सकते हैं। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार एक दर्शक इस समय हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है। जी राम राम साहब।
राम राम साहब।
जी।
मैं तो सर ये पूछना चाहता हूँ कि खारे पानी में भी हो सकता है क्या?
हाँ सर, ये खारे पानी में नहीं हो पाएगा, पौधा तो बना रहेगा पर फल फल कम आएंगे। खारे पानी में आम नहीं हो पाता सर।
जी।
अच्छा अच्छा।
हाँ सर।
और कुछ जानना चाहेंगे आप? जी हाँ, खारे पानी में मीठा फल नहीं हो सकता। श्री कृष्ण जी, राष्ट्रपति भवन से आप लौट कर आए, आपकी उम्मीदों को पंख लग चुके थे, आपका आम अब राष्ट्रपति भवन तक पहुंच चुका था, आपको लोगों ने बधाइयां देनी शुरू कर दी थी, लेकिन अभी भी चैलेंज बाकी था, अभी भी आपको बहुत सारा काम करना बाकी था।
हाँ सर।
फिर आपने क्या किया?
हाँ सर, मैं उसके बाद फिर इसको जो सदाबहार आम की वैरायटी इसको बढ़ाता गया, बढ़ाता गया, प्रचार होता गया।
जी।
एन आई वालों ने भी प्रचार किया।
जी।
आ, हमारे एक मिशन फार्मर साइंटिस्ट के परिवार है, उसमें हमारे सर हैं महेंद्र जी मधुप साहब, उनका भी बहुत इसमें बहुत सहयोग रहा इसको जो प्रचार प्रसार करने में।
जी। जी। जी।
तो उन्होंने हमारे को दो बार सम्मानित भी करवाया, कृषि वैज्ञानिक से सम्मानित करवाया।
जी। हम्म, हम्म।
और हमारे लिए मतलब किसान जो किसानों के जो हमारे छप्पन जो किसान किसान वैज्ञानिक हैं, ये हमारा सबका एक परिवार है।
जी। जी।
इसमें हम सभी किसान एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और इस पे जो काम होता है एक दूसरे से चर्चाएं करते रहते हैं और इसमें और भी जो किसान चाहें तो जुड़ सकते हैं, अच्छे किसान जुड़ सकते हैं जो नया इनोवेशन कर रहे हैं।
जी। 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 जी।
ये अब महेंद्र साहब ने, महेंद्र मधुप साहब जी ने किताब छापी एक तो शुरू शुरू में जब मैं जुड़ा था, खेती खेती के वैज्ञानिक, खेती के उसके बाद किसान वैज्ञानिक एक पुस्तक छापी।
जी।
अभी जो अन्वेषण किसान उनकी पुस्तक है उसमें भी मेरा लेख है, तो मैं उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ।
जी। जी। जी।
उनकी वजह से आज मैं यहाँ इतने ऊपर तक मतलब लोग सुन रहे हैं मेरे को, तो अच्छा काम कर रहे हैं।
जी।
तो मैं
अभी आपको एक और अवार्ड मिला है, महिंद्रा समृद्धि से आपको अवार्ड मिला है, क्या है वो उस अवार्ड के बारे में बताएंगे थोड़ा?
हाँ सर, मेरे को अभी अभी 18 मार्च को एक महिंद्रा समृद्धि वालों ने, जो महिंद्रा कंपनी है, उन्होंने नेशनल अवार्ड के लिए चुना था और नेशनल अवार्ड दिया मेरे को।
जी। जी। जी।
दो लाख ग्यारह हज़ार की राशि मिली उसमें, एक ट्रॉफी मिली है और प्रशस्ति पत्र मिला है।
जी।
और उसके पहले भी मेरे को अवार्ड मिल चुका था, राष्ट्रपति जी के यहाँ से एक अवार्ड मिला।
जी।
उसके पहले आर सी आर जो पूसा इंस्टीट्यूट है वहाँ से भी मेरे को एक लाख का अवार्ड मिला था।
जी।
और पहले शुरू शुरू में मेरे को ये जो मुख्यमंत्री जी Ashok Gaholt जी के उससे भी सम्मानित हो चुका मैं, केवी के वालों से।
जी। तो अब आप क्या कर रहे हैं इस इस फील्ड में? अब आगे क्या आप क्या करना चाह रहे हैं? अगर आम की बात करें, अभी आप आम की खेती कर रहे हैं या इसकी केवल पौध उगा रहे हैं, क्या कर रहे हैं अभी?
मैं अभी आम की खेती करके उसके पौध उगा के किसानों को देना चाह रहा हूँ, दे रहा हूँ।
मतलब फल नहीं ले रहे हैं आप, अभी पौध उगा रहे हैं उसके।
हाँ, फल फल नहीं ले रहा, फल लूँगा मैं ज़मीन जब मेरे पास इतनी ज़मीन हो जाएगी मैं बगीचा लगाऊंगा, उससे फिर आम के पौधे लगाऊंगा, उससे जो फल बनेंगे उसका प्रोसेसिंग करूँगा मैं ज़्यादा तो प्रोसेसिंग पे ध्यान ध्यान दूंगा सर, प्रसंस्करण जो होता है उसका काम करूँगा।
जी। हम्म हम्म। हम्म जी। जी। जी हाँ।
और अभी भी लोगों के फ़ोन आ रहे हैं कि भाई आपने कहाँ कहाँ पे आम दिए और हमको फल कहाँ मिल सकते हैं, तो इसकी डिमांड के हिसाब से हम लोगों को बता रहे हैं भाई हमने इतने पौधे फलां जगह दिए, आप वहाँ से संपर्क कर सकते हो, वहाँ से ले सकते हो।
हम्म हम्म जी। जी हाँ।
तो ऐसा चल रहा है। और मेरा भी आगे ये सोच है, इसी आम को पौधे तो दे रहा हूँ मैं, पौधों के साथ साथ मैं चाहता हूँ फल भी उगा के, फल का भी जो प्रसंस्करण के करके, जैसे इसका पल्प बनता है, अचार है, जो भी इसके पापड़ बनते हैं, जो भी वो सब बना के आगे करने का मेरा सोच है।
जी हाँ। जी। जी हाँ, फूड प्रोसेसिंग यूनिट मतलब इस तरह की आप आम के लिए लगाना चाहते हैं जिससे कि आप उसे वैल्यू एडिशन करके भेज सकें भेज सकें।
फूड प्रोसेस। हाँ सर, हाँ सर, हाँ
तो लोग आपके पास संपर्क करते होंगे, कुछ लोग जानना भी चाहते होंगे और कुछ करना, तो आप जब उनका पेड़ देते हैं तो उसके बाद लगातार टच में रहते हैं वो लोग आपसे कि क्या करना है आगे?
हाँ बिल्कुल, उनको पौधा देते वक्त भी बताते हैं भाई इसको ऐसे देखभाल करना है, ऐसे लगाना है। और बाद में भी उनसे कहते हैं भाई आप कोई भी अगर आपको दिक्कत समस्या हो तो कभी भी आप फ़ोन करके पूछ सकते हो।
जी। जी।
उनके हम भी फ़ोन करके पूछते हैं भाई जो हमारे यहाँ से पौधा गया था वो कैसा चल रहा है, उसकी क्या स्थिति है।
हम्म हम्म।
तो लोग बहुत उत्साहित हो रहे हैं, छोटे छोटे पौधे पे बोर आना शुरू हो गया।
जी।
तो अभी तो हम कहते हैं भाई तीन साल तक इस पर फल नहीं लें, बोर को हटा दो, तो बड़े निराश होते हैं।
हम्म हम्म जी।
फिर भी वो हटाना पड़ेगा, पौधे को मैच्योर करने के लिए तो हटाना पड़ेगा, इसका नेचर है सर, इसलिए फल तो देगा, फूल भी देगा, पर अगर शुरू में छोटे पौधे पे फल लेना शुरू कर देंगे तो पौधा ग्रोथ नहीं कर पाएगा, पौधा छोटा रह जाएगा।
जी। जी हाँ। जी।
इसलिए हम चार साल तक इसको फूल हटाने की सलाह देते हैं, चार साल बाद फल लें।
तीन साल या चार साल बाद फल लें, लेकिन उसके बाद फिर ये कितना लंबा चलता है?
ये तीन साल बाद, चार साल बाद ये पचास किलो फल देना शुरू करेगा और ये ज़िंदगी भर चलेगा, लाइफ टाइम है, इसका ही उम्र नहीं है।
ठीक है। जी हाँ। जी हाँ, ये भी आम के उन पौधों की तरह हैं जो कि जिंदगी भर चलते हैं।
हाँ, दूसरे पौधों,
कई कई आम के पेड़ तो ऐसे हैं जो 300 साल तक फल देते रहते हैं।
ये दूसरे पौधों की तरह ही है, ये थोड़ा ग्राफ्टिंग है तो जैसे पहले सौ साल तक चलता था, वो ये भी अस्सी नब्बे साल आराम से चल पाएगा, चलेगा।
जी। जी।
मेरे पास बीस साल पुराना पौधा है, तभी अभी तक वो बिल्कुल स्वस्थ है, बिल्कुल ग्रोथ कर रहा है।
जी। जी।
तो ये भी दूसरी वैरायटियों की तरह चलेगा, पर ये ग्राफ्टेड है इसलिए जैसे तीन सौ साल तक नहीं चल पाएगा मेरे को जहाँ तक सोच है, पर सौ साल तक आराम से चल पाएगा, ये फल देगा।
हम्म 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 हम्म। जी हाँ, ठीक है। उतने में भी अगर 50 किलो फल अगर वो इस तरीके से देते रहे और लगातार सदाबहार फल देते रहे तो मैं सोचता हूँ।
पचास किलो सर, ये पचास किलो फल तो चार पाँच साल से देना शुरू कर देगा।
जी हाँ।
फिर जैसे जैसे पौधे की ग्रोथ और हाइट बढ़ेगी, मतलब उसका जो आकार बढ़ेगा, और तो वैसे फलों की संख्या बढ़ती जाएगी।
हम्म हम्म हम्म, जी।
और जब पूरा मेच्योर हो गया, आठ दस साल हम इसकी पूरी मेच्योरिटी मानते हैं, उस टाइम इसमें 200 किलो से 250 किलो फल आना शुरू हो जाएगा।
जी हाँ।
इसका फल तो ये
तो कितना समय आप ये मान के चलते हैं, क्योंकि अभी तक आज बहुत सारे लोग तो इसे आज पहली बार देख रहे होंगे कि सदाबहार आम भी कोई आता है। कितने सालों में आप मानते हैं कि बाजार में उपलब्ध हो जाएगा, लोगों को हर जगह उपलब्ध होने लगेगा ये सदाबहार आम?
ये सर हमने दो साल देने से, दो साल पहले से देना शुरू किया है, तो अभी दो साल और लगेंगे, दो तीन साल बाद बाजार में नजर आएगा इसका फल।
ठीक है।
और तब तक हमने, तब तक के लिए लोगों से कह रखा है अभी इस पर फल नहीं लें।
ठीक है। जी। और एक और दर्शक हैं इस समय जो कि बात करना चाहते हैं हमारे आज के एक्सपर्ट से। जी राम राम साहब।
राम राम सर।
जी
दिनेश चौहान बात कर रहा हूँ सर, गांव रामदेवरा, जिला जैसलमेर।
दिनेश जी, बहुत बहुत आभार आपका, आप जैसलमेर से आप हमें फोन कर रहे हैं। जी, पूछिए क्या जानना चाहते हैं आप?
जी सर, मैं आम लगाना चाहता हूँ तो किस प्रकार से सर लगाना है रामदेवरा में?
जैसलमेर रामदेवरा में आप फल लगाना चाहते हैं। श्री किशन जी, जैसलमेर के बारे में आप जानते हैं?
जी सर।
हाँ सर, आपके यहाँ आम लग जाएगा सर।
जी।
थोड़ी रेतीली मिट्टी है तो उसमें जब गड्ढा करें आप, उसमें गोबर की खाद थोड़ा ज़्यादा डालें और पानी का भी थोड़ा ज़्यादा रखना पड़ेगा।
जी।
पानी रेतीली मिट्टी है तो पानी ज़्यादा चाहिएगा, सोखती है और मिट्टी लग जाएगा आपका।
जी।
जैसलमेर में भी लग जाएगा सर आम।
जी।
दो बाई दो का गड्ढा करिए, गड्ढे को खुला छोड़ दो, उसमें फिर गोबर की खाद डालो, दस पंद्रह किलो गोबर की खाद। दीमक होगा ही सर, रेत है तो दीमक होना ही चाहिए, वहाँ पर दीमक होगा तो उसके लिए एक केमिकल डालना चाहिए तो क्लोरीपायरिफॉस आता है।
जी। जी।
आप चाहेंगे हम तो जैविक रखेंगे तो नीम का कोई भी प्रोडक्ट डाल सकते हो, जैसे नीम की खली हो सकती है, नीम ऑयल हो सकता है, नीम के पत्ते हो सकता है।
जी।
आपकी खाद हो गई, मिट्टी हो गई और ये दवाई हो गई, इनको तीनों को मिक्स करके गड्ढे को वापस भर देना है।
जी।
और फिर उसमें पानी दे देना है। वो पानी देने से ये होगा, वो आपकी मिट्टी सेट हो जाएगी, उसकी एयर वगैरह निकल जाएगी।
जी। जी हाँ।
फिर दो तीन दिन बाद ये जो पौधे के साथ करीब छः इंच का गड्ढा करके, पौधे के साथ जो मिट्टी होती है, इतना सा गड्ढा करके इसकी पॉलीथीन हटा के उस गड्ढे में पौधे को लगा देना है, पानी दे देना है।
जी। जी।
और आगे पानी देते रहेंगे, फिर छः महीने बाद खाद देने की ज़रूरत पड़ेगी ताकि पौधा अच्छा चलता रहे।
एक और दर्शक हैं इस समय जो कि फोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। जी राम राम साहब।
राम राम सर जी, राम राम सर।
जी।
मैं यह पूछवर जा रहे हो कि जो बारहमासी आम को जो पौधो है वो खटे मिले।
आप कटाऊ बोल रहे हो?
मैं दाता रामगढ़ से राजेंद्र बिजारनिया बोल रहा हूँ।
दाता रामगढ़ से राजेंद्र बिजानिया जानना चाहते हैं कि इस पौधे को ये कहां से ले सकते हैं।
ये पौधा गिरधरपुरा Kota, गिरधरपुरा Kota है, Rajasthan में पड़ता है। आप, आप भी Rajasthan से हैं, मैं भी Rajasthan से हूँ।
जी।
Kota है, जिला Kota है, वहाँ पे गांव है मेरा गिरधरपुरा, वहाँ मिल जाएगा आपको।
जी।
ये बारहमासी भी मिल जाएगा, सदाबहार भी मिल जाएगा और आम्रपाली मिल जाएगा।
जी।
चार वैरायटी हमारे पास अभी, स्वर्ण रेखा भी है, बाकी फल वाले पौधे सभी मिल जाएंगे आपको।
जी। जी हाँ। इसके अलावा आप कौन-कौन से और पौधों पर काम कर रहे हैं? फल वाले और कौन-कौन से पौधे आपके यहाँ पे मौजूद हैं?
मेरे पास चीकू है, संतरा है, मौसमी है, कटहल है, आपका आड़ू है, बेर है, एप्पल बेर है,
जी। जी।
<clears throat> नींबू है, अच्छी वाली क्वालिटी वाला तीन तरह का नींबू है मेरे पास, अमरूद है, एल फोर्टी नाइन है, इलाहाबादी है, लाल वाला है।
जी। जी।
ये ये लगभग लगभग ये सभी फल वालों फल वाली जो पौधे हैं, सबके पौधे हमारे पास बाहर से ला के रख रखे हैं।
जी। जी।
सदाबहार वैरायटी हमारी खुद की है।
जी हाँ। तो और किसी और तरह के पेड़ पे या किसी और फल पे भी काम चल रहा है आपका भी?
काम मेरा कटहल पे काम करने का है।
जी।
मैं इससे थोड़ा फ्री होकर कटहल पे काम करूँगा।
हम्म हम्म।
कटहल पे इसलिए काम करूँगा, लोग जो किसान लोग हैं उनका कटहल से, कटहल के प्रति रुझान थोड़ा कम होता जा रहा है।
जी।
उसका सबसे बड़ा कारण ये है, कटहल में फल बहुत दिनों बाद आता है, आठ दस साल बाद उसमें फल आना शुरू होता है, उससे किसान निराश हो रहे हैं।
जी।
तो मेरा सोच ये है भाई कटहल को ऐसी वैरायटी डेवलप करें जो तीन चार साल में फल देना शुरू कर दे।
जी। जी।
तो मैं कटहल पे आगे जो काम करूँगा, कटहल पे काम करूँगा मैं।
कटहल पे काम करेंगे।
हाँ।
जी हाँ, बिल्कुल सही बात है। जब जो काम एक किसान कर सकता है, जो किसान, जो काम एक कम पढ़ा लिखा किसान कर सकता है, वो कई बार बड़े-बड़े वैज्ञानिक नहीं कर पाते। और कुछ ऐसा ही काम श्री किशन सुमन ने कर दिखाया और अब वो करने जा रहे हैं ऐसा ही कुछ काम कटहल पर। वाकई सही बात है, जब ये किसान अपने खेत को प्रयोगशाला बना लेते हैं, जब ये किसान खून पसीना बहा कर कोई काम करते हैं, कोई रिसर्च करते हैं, कोई खोज करते हैं, अवश्य ही उसमें से एक बहुत ही अच्छी चीज़ निकल कर आती है। और वैसी ही चीज़ श्री किशन सुमन ने निकाल कर आप साम के, आप सबके सामने रख दी। किशन जी, आम के पौधे को आपने क, एक और दर्शक है इस समय जो कि आपसे बात करना चाहते हैं, उसके बाद मैं आपको अपना प्रश्न आपसे पूछता हूं। जी राम राम साहब।
राम राम सा।
जी।
अ, मैं Jaipur से बोल रहा हूँ।
जी।
मेरा प्रश्न ये है, जो ये आप बता रहे हैं कि बारह माह से आम जो मार्केट में अवेलेबल रहेगा, तो ये Jaipur में कहाँ मिलेगा?
जी। आपको आम चाहिए, पौधा चाहिए?
मेरे को आम भी चाहिए और पौधा भी चाहिए, दोनों चाहिए।
पहले आम चाहिए, उसके बाद पौधा चाहिए।
और एक मैं क्योंकि मैंने देखा नहीं मार्केट में, इसी समय आम मिलता है मार्केट में।
जी।
बाकी टाइम मैंने देखा नहीं, जैसे सर्दी में भी नहीं देखा, बरसात के बाद में आम बाजार से गायब हो जाता है।
श्री किशन जी, आज के बाद में कल से लोग जाकर सदाबहार मांगना, आम मांगना शुरू कर देंगे। बताइए कहाँ से ले सकते हैं?
दो साल बाद से मार्केट में, हर मार्केट में मिलेगा सर, दो साल बाद में मिलना शुरू हो जाएगा सदाबहार आम।
जी हाँ, अभी आपने आ, पेड़ देने शुरू किए हैं। पेड़ में इन्होंने बताया कि तीन साल बाद फल आते हैं, साल भर पहले से ये लोग पेड़ दे रहे हैं और बहुत जल्द ये आम आप लोगों के साथ मौजूद होगा।
हाँ।
उस समय आपको मौसम देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस समय तो सर यही बात चल रही है, आम के लवर्स इतने हैं कि इंसान की बनाई नहीं खाते, हम आम के मौसम में मिठाई नहीं खाते, क्योंकि आम की प्रति दीवानगी लोगों की इतनी है। और जब सदाबहार आम उन लोगों को नजर आ रहा है तो ताबड़तोड़ हमें फ़ोन किए जा रहे हैं और बहुत जल्द ये लोग जाकर आम की दुकानों पर सदाबहार आम मांगेंगे। एक और दर्शक हैं, इसी सिलसिले में आपसे बातचीत करना चाहते हैं। जी राम राम साहब, सुन पा रहे हैं आप हमारी आवाज?
हाँ जी।
जी पूछिए, प्रश्न पूछिए।
हाँ जी हमारा संतरा लगवाना है।
संतरा लगवाना है, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
हाँ। मारवाड़ जंक्शन से।
मारवाड़ जंक्शन से बोल रहे हैं। अभी आप खेती कर रहे हैं, कुछ अभी लगाया हुआ है आपने कोई फलों के पेड़?
हाँ आम का है जी।
आम का है और आप संतरा लगाना चाहते हैं।
हाँ।
श्री कृष्ण जी, मारवाड़ जंक्शन पे मारवाड़ में क्या संतरे हो सकते हैं? आप जिस जगह से आ रहे हैं आड़ोती, वहां तो संतरे खूब हैं झालावाड़ में।
हाँ हो जाएगा, वहाँ भी हो जाएगा, मारवाड़ में भी हो जाएगा संतरा।
जी,
लगा सकते हैं आप, संतरा लगा सकते हैं, लग जाएगा।
क्या खास बात का ध्यान रखना होगा इन्हें?
उसमें ये थोड़ा गर्मी है तो उसमें फल जैसे थोड़े जल सकते हैं, यही है, और तो कुछ नहीं है, लग जाएगा, आएंगे फल भी आएंगे।
जी हाँ, जी हाँ, मतलब कर सकते हैं वो, लगाना लगा सकते हैं।
हाँ कर सकते हैं, लगा सकते हैं।
जी हाँ, राम राम सा में वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम फिर हाजिर होंगे और बात करेंगे रसीले आमों की। जी हाँ, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके इस खास कार्यक्रम जिसमें हम बात कर रहे हैं कुछ खास आमों की। जी हाँ, सदाबहार आमों की, जिसको और आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं उस की उस किस्म के जनक भी हमारे साथ मौजूद हैं जो बता रहे हैं किस प्रकार से उन्होंने सदाबहार आम पैदा किया, विकसित किया और किस प्रकार से अगले दो सालों में, ढाई सालों में आप पूरा साल भर सदाबहार आम को खा पाएंगे। एक और दर्शक हैं इस समय हमारे साथ जो कि फोन लाइन पर मौजूद हैं, बात करना चाहते हैं आपसे। जी राम राम साहब।
राम राम सर।
जी,
ये पूछना चाह रहा हूँ ये कौन से किस्म का आम है?
कहां से बोल रहे हैं आप?
Kota से बोल रहा हूँ।
Kota से बोल रहे हैं। ये सदाबहार किस्म का आम है जो कि पूरे साल भर आपको फल दे सकता है।
तो कितने दिनों बाद आम आम देने लग जाएगा?
हाँ,
जी श्री किशन जी, अब मैं चाहूंगा आप स्वयं जवाब दें।
पौधा लगाने के बाद फल तो दूसरे साल आना शुरू हो जाता है। इस पर वेराइटी का जो गुण है उसके हिसाब से पौधा लगाते ही दूसरे साल फल देना शुरू कर देगा। पर उसमें सलाह हमारी ये रहती है, अगर आप दूसरे साल से फल लेना शुरू करेंगे तो पौधा बढ़ेगा नहीं, ज़्यादा विकसित नहीं हो पाएगा। तो हमारी सलाह ये रहती है कि चार साल तक इस पर फल नहीं लें। चार साल बाद फल लेना शुरू करेंगे तो पौधा अच्छा ग्रोथ कर जाएगा, फल भी अच्छे आएंगे और पौधा स्वस्थ रहेगा। इसलिए हम तीन साल तक, चार साल तक इसको फूल हटाने के लिए सलाह देते हैं।
श्री किशन जी, एक और दर्शक हैं इस समय जो कि आपसे बात करना चाहते हैं। जी राम राम साहब।
राम राम सर।
जी
सर हेलो।
जी, प्रश्न पूछिए, सुन पा रहे हैं हम आपकी आवाज को।
हाँ
हाँ सर, नींबू और आंवले का और इसका आम का पेड़ कहाँ उपलब्ध होगा?
जी, नींबू का, आंवले का और आम का पेड़ कहाँ उपलब्ध होगा? आप कहाँ से बोल रहे हैं?
हाँ मैं सीकर से सर।
आप सीकर से बोल रहे हैं। श्री किशन जी बताइए।
हाँ, ये हमारे गांव गिरधरपुरा Kota में मिल जाएंगे आपको। जो जो आपने बताया, आंवला भी मिल जाएगा आपको। ये जो भी आपने बताया सब पौधे मिल जाएंगे हमारे पास।
कार्यक्रम के अंत में एक बार श्री किशन जी फिर से अपना फोन नंबर बताएंगे आपको। आप लोग उस नंबर को नोट कर लें और उसके बाद आप इनसे संपर्क कर सकते हैं इन पौधों के लिए, इन पेड़ों के लिए, सदाबहार आम की पौध के लिए। और अगर फिर भी आपसे मिस हो जाए तो कल यानी कि रविवार को इस कार्यक्रम का पुनः प्रसारण किया जाएगा शाम को छह बजे, जिसमें जिसमें एक बार फिर से श्री किशन जी से आप उनके नंबर जान सकते हैं। एक और दर्शक हैं इस समय जो कि श्री किशन जी से बातचीत करना चाहते हैं। जी राम राम साहब,
राम राम साहब, लोकपाल सिंह राजावत, दो सौ दो आनंद नगर, किताबत रोड, इंदौर, मध्य प्रदेश से निवेदन कर रहा हूँ साहब।
मध्य प्रदेश से बोल रहे हैं आप। आपका स्वागत है, आपका आभार है कि आपने फोन किया हमें।
हम आपका कार्यक्रम बहुत देखते हैं साहब।
बहुत बहुत आभार आपका। आपका प्यार और आशीर्वाद ही है कि हम अब Rajasthan से बाहर भी देखे जा रहे हैं।
हम हम साहब किसान हैं, हमने अमरूद, चीकू और आम भी लगा के रखे हैं।
जी।
एक सदाबहार जो प्रश्न आया सदाबहार का, ये अपने को पूरे वर्ष मिलेगा,
जी। जी।
पूरे वर्ष मिलेगा, ये तो ठीक है।
जी।
ये तो पहले भी बहुत सारे कट्ठीवाड़ा तरफ ये प्रयोग हो चुका है।
जी।
हमारे झाबुआ के पास कट्ठीवाड़ा में प्रयोग हुआ है साहब। ये बात ये आती है सर कि अपने को जो क्वालिटी कंटेंट है, जैसे कार्बोहाइड्रेट है, उसमें दूसरे कंटेंट्स हैं, वो पूरे मिलेंगे थ्रू आउट द ईयर वाले सदाबहार वैरायटी में, ये निवेदन है।
जी। जी।
दूसरा, यदि मिलेंगे तो हम आके हजार पेड़ ले आने की इच्छा रखते हैं सर।
जी। जी, बहुत अच्छा आपने प्रश्न पूछा और आप जिस प्रकार से आपने कहा कि आप राम राम सा लगातार देख रहे हैं, उसके लिए मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद। श्री किशन जी, मैं चाहूंगा आप अगर
वास्तव में वास्तव में जो आपका सवाल है बहुत अच्छा है, इसको मैं भी <laughs> सलाम करता हूँ, मानता हूँ सर।
जी। जी।
ये जो आप बता रहे हो कंटेंट वाली बात जो है, हम वैसे जैसे किसान वाली बात नहीं कह रहे सर, ये लेबोरेटरी टेस्टेड है।
जी।
ये हम अपना जो Udaipur यूनिवर्सिटी वाले, इन्होंने भी इस वैरायटी का सैंपल लाए थे और पूरा पूरा इसका एनालिसिस किया है, उसकी मेरे पास सैंपल रिपोर्ट है।
जी। जी। जी।
बेंगलोर से भी टीम आई थी, उन्होंने भी इसको पूरा पूरा एनालिसिस किया, उन्होंने तो किया ही, बाकी N I F national innovation foundation है, उन्होंने इसका सभी वैरायटियों के साथ तना, पत्ती, जड़, फल, फूल सबका पूरा एनालिसिस सभी वैरायटियों के साथ करके उसकी हमारे पास रिपोर्टें हैं, पूरा उसमें उन्होंने भी माना है।
जी। जी। जी।
ज़्यादा से सबसे बड़ी बात तो यह है, जो आम का रिसर्च सेंटर है लखनऊ में, उन लोगों ने भी इसका एनालिसिस किया और उन्होंने ये साबित किया कि वास्तव में वैरायटी ऐसी है जो अभी तक वैज्ञानिक एक माताबंद बीमारी आती है आम में, अभी तक उसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है, कोई इलाज नहीं है, उससे भी हमारी वैरायटी रेजिस्टेंस है, मतलब उन वैज्ञानिकों ने माना इस चीज़ को।
जी। जी। जी हाँ। हाँ हाँ। जी हाँ। तो अब तक कितने वैज्ञानिक और भी जगह से आपके इस फल को देखने, इस पौधे को और आपके बाग को देखने आ चुके हैं?
हाँ सर, ये बेंगलोर से आ चुके हैं, सिलीगुड़ी से आ गए, एन से आ गए, अहमदाबाद गुजरात से, और इधर लखनऊ रहमान खेड़ा है वहाँ से भी आए हुए हैं, और Udaipur से भी गए।
जी। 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 जी।
हमारे केवी के केवी के वाले भी शुरू शुरू में केवी वाले आए थे, वो इसका सैंपल ले गए, उन्होंने टेस्ट करवाया और उनसे बार बार वैज्ञानिक आ गए, उन्होंने हर मौसम में आके इसको देखा और बताया कि भाई वास्तव में सही है वैरायटी जो आप कह रहे हैं सही है, ये माना उन्होंने।
जी। जी। बिल्कुल, हर वैज्ञानिक ने आपको बताया कि ये बिल्कुल जो आम मौसम के टाइम पर आम आता है वही आम है और सेम उसका कंटेंट है, सब कुछ वैसा का वैसा ही है।
बिल्कुल ऐसा वैसा ही, कोई केमिकल वगैरह कुछ नहीं है ऐसा।
और आपके आपके पास सारी रिपोर्ट्स हैं।
हाँ सर,
जी हाँ, तो बिल्कुल ज़रूर आपसे संपर्क करेंगे हमारे दर्शक जिन्होंने अभी आपको फ़ोन किया, जो कि मध्य प्रदेश से आपसे बात कर रहे थे।
हाँ
फिर अब श्री कृष्ण जी, आगे आपने क्या सोचा हुआ है, आम के इस चीज़ को और विकसित करने के लिए क्या सोचा हुआ है?
मैं इसमें चाहता हूँ सर, ये जो अब जिस विधि से मैं मैं पौधे तैयार कर रहा हूँ इससे किसानों की पूर्ति नहीं हो पा रही, तो मैं इसमें चाहता हूँ कोई ऐसा इनोवेशन करूँ या ऐसा कोई किन्हीं किन्हीं वैज्ञानिकों से मिलकर जैसे कोई टिश्यू कल्चर से बन जाए या कोई इसमें जल्दी पौधे बनाने की कोई ऐसी प्रक्रिया हो जाए, उसका मैं दिन रात सोचता रहता हूँ और करता भी हूँ कि इसको कैसे जल्दी से जल्दी किसानों के पास पहुँचाया जाए।
जी। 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 जी।
किसान छः छः महीने से पैसा डाल के।
श्री कृष्ण जी, एक बार रोकना चाहूंगा, एक और फोन कॉल है जो कि आपसे, एक और दर्शक हैं जो कि आपसे बात करना चाहते हैं, फोन लाइन पर मौजूद हैं। जी राम राम साहब।
हाँ जी राम राम।
जी, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
मैं तो पूना से बोल रहा हूँ।
जी पूछिए, प्रश्न पूछिए। बहुत बहुत आभार आपका कि आप हमसे बात कर रहे हैं और इतनी दूर से महाराष्ट्र से आप हमें फोन कर रहे हैं। जी प्रश्न पूछिए।
हाँ जी।
जी।
मैंने वॉल्यूम कम कर दिया था इसे सुनाई नहीं दिया।
कोई बात नहीं, प्रश्न।
मैं पूना से बोल रहा हूँ।
जी।
हम्म। मेरा प्रश्न ये है कि मेरे पास पाँच एकड़ ज़मीन है पूना से साठ किलोमीटर दूर वो नदी किनारे है।
प्रश्न। जी। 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 जी।
अभी वहाँ पर कुछ काम नहीं किया हमने ज़मीन खाली पड़ी है।
जी।
क्या वहाँ पर मैं आम उठा सकता हूँ?
जी।
बिल्कुल आप वहाँ आम लगा सकते हो। और इस प्रोग्राम के बाद में चाहें तो आप मेरे नंबर ले लेना। मैं आपके पूना में हमने बहुत सी जगह दिया है, महाराष्ट्र में बहुत सी जगह हमने आम दिया है, तो आप उनको देख के आप संतुष्ट हो जाएंगे, आपको लगेगा भाई वास्तव में सही चल रहे हैं, तो आप आराम से लगा सकते हो, लगेंगे आपके वहाँ, अच्छा क्लाइमेट है आपका तो आम के प्रति।
जी हाँ, पूना में, पूना महाराष्ट्र के कई सारी जगह हैं, अमरावती और यहाँ सब तो बहुत अच्छे आम की पैदाइश मानी जाती है और अगर आप यहाँ से सदाबहार आम लेकर जाएंगे तो निश्चित तौर पर वो जरूर फलेंगे फूलेंगे, श्री किशन जी का ये कहना है। जी हाँ, अ, श्री किशन जी, आप बता रहे थे कि आप कुछ और इनोवेशन करने जा रहे हैं जिससे कि ये पेड़ ज़्यादा पौध तैयार हो, ज़्यादा फल हो।
हाँ, मैं ये इनोवेशन करना चाह रहा हूँ इसमें, जिससे जल्दी से जल्दी पौधे तैयार हों।
जी।
और किसान मेरे को बड़ा दुख है, छः छः महीने से पैसा डाल के बुक करवा के इंतज़ार करते रहते हैं, मैं पौधे दे नहीं पा रहा।
जी। जी।
एक तो मेरे पास ज़मीन की भी कमी है, बाकी ये जो टेक्नोलॉजी है इससे थोड़ा टाइम लगता है पौधा बनने में, तो इसी को मैं थोड़ा आगे संशोधन करके ऐसा करना चाहता हूँ जिससे जल्दी से जल्दी पौधे तैयार हों, ज़्यादा संख्या में तैयार हों।
जी। जी हाँ। हम्म, हम्म। जी।
ये मेरी आगे की इसमें सोच चल रही है।
जी हाँ, परिवार के लोग साथ दे रहे हैं आपके, आपके, अ, साथ में?
हाँ, मेरे परिवार के लोग, अब जैसे मैं यहाँ आ गया तो पीछे परिवार वाले संभाल रहे हैं, पानी वगैरह देना है। हम जो पौधे तैयार करते हैं वो पौधे पे टाँक के हवा में वहाँ पे टाँके ग्राफ्टिंग करके करते हैं, तो उसमें पानी सुबह शाम देना पड़ता है।
जी।
अभी गर्मी का मौसम है, अगर एक दिन भी पानी नहीं लगा तो हमारा मदर प्लांट भी चला जाएगा, उसकी जो कलम लगेगी वो चला जाएगा, देसी चला जाएगा।
जी हाँ। जी हाँ।
और हमारी मेहनत जो करी ये कम से कम छः महीने में जाके पौधा तैयार होता है, तो एक ही दिन में अगर पानी नहीं डला तो पूरे छः महीने की मेहनत बेकार हो जाती है हमारी।
जी हाँ। एक और दर्शक हैं इस समय फोन लाइन पर मौजूद हैं, आपसे बात करना चाहते हैं। जी राम राम साहब।
हाँ जी नमस्कार सर।
जी नमस्कार।
सर गौतम स्वामी बोल रहा हूँ सर हनुमानगढ़ से।
जी गौतम जी, आभार आपका, फोन किया आपने, प्रश्न पूछिए।
हाँ जी सर, मैं ये बारहमासी पौधे अगर हो तो वहाँ उपलब्ध मिल सकते हैं सर?
जी हाँ बिल्कुल, हनुमानगढ़ में भी बारहमासी पौधे उग सकते हैं। जैसा कि हर आदमी का सिर्फ एक ही प्रश्न है इस समय कि हम इसे संपर्क कहाँ से करें, हम ये पेड़, अ, कहाँ से लें।
हाँ जी हाँ जी।
हम एक बार पहले, अ, इनका नंबर दे चुके हैं और कार्यक्रम के अंत में एक बार फिर से श्री किशन सुमन जी अपना नंबर आप लोगों को डिस्प्ले करेंगे, आप लोगों को, अ, बताएंगे। आप उस नंबर पर इस कार्यक्रम के बाद संपर्क करके इनसे सीधे संपर्क कर सकते हैं अपने पौधों के लिए, अपने पेड़ों के लिए, या और भी क-, कोई सलाह अगर आप लेना चाहें तो इस किसान वैज्ञानिक से आप संपर्क कर सकते हैं। जी श्री किशन जी बताइए, आप कह रहे थे कि, अ, बहुत समय लगता है इसमें, बहुत बात आती है। आपने बताया कि दो साल से आप लगातार लोगों को पेड़ दे रहे हैं, कितनी संभावना है, कितने लोगों के उनका रिस्पॉन्स क्या है इस समय पर जो लोग आपके यहाँ से पेड़ लेकर गए हैं?
हाँ, मेरे यहाँ से पेड़ लेके गए सर, आ, सिर्फ पाँच परसेंट, पाँच परसेंट पौधे जो लोगों की दिक्कत आ रही है वो प-, या तो लगाने की कमी हो सकती है, उसमें पाँच परसेंट पौधे डैमेज हो पाए हैं, बाकी और सब सर्वाइव सब अच्छे चल रहे हैं।
अच्छा। जी। जी।
पाँच परसेंट मैं मान रहा हूँ वो मेरे पौधे की कमी नहीं है, वो उसमें लगाने का तरीका हो सकता है।
हाँ हाँ। जी। जी।
पानी में, पानी में जैसे पानी खारा बात आई थी, खारे पानी में लगा दिया तो पौधा नहीं चलेगा, पानी कम दे दिया तो नहीं चलेगा, ज़्यादा दे दिया तो भी पौधा मर जाएगा।
हम्म। जी। जी। जी।
और उसके बाद <clears throat> खाद वगैरह है, लोग सोचते हैं कि ज़्यादा खाद डालें पौधा जल्दी ग्रोथ करेगा, पर वो कभी कभार नुकसानदायक हो जाता है।
जी।
तो जो शिकायत आ रही है वो हमने देखा, उनसे फोटोग्राफ्स मंगवाए, हमने जाके चेक भी किया, तो उन लोगों के यहाँ ज़्यादातर जो पौधे मरते हैं, जो मरने की शिकायत है, पाँच परसेंट लो, लोगों की शिकायत है, वो कोई भी कमी हो सकती है।
जी हाँ, वो कोई भी कमी हो सकती है, किसी भी प्रकार से हो सकता है। एक और दर्शक है इस समय जो फोन लाइन पर मौजूद हैं, आपसे बात करना चाहते हैं।
उसमें हमने जाके देखा,
जी राम राम साहब।
राम राम भैया।
जी।
साहब हम भोपाल से बोल रहे हैं, तैयब खान मेरा नाम है।
जी सैयद जी।
जी हमारे पास वैरायटी ऑफ ये लगे हुए आम के पौधे राउंड अबाउट सौ।
जी।
तो हम ये चाहते हैं कि जो आपके पौधे लगेंगे नए वैरायटी के, इनको कितने फासले से लगाया जाए और कितनी हाइट होना चाहिए जिनके हमें मैक्सिमम फल मिल सके।
हाँ हमारी वैरायटी पंद्रह बाई पंद्रह भी लगती है सर, पंद्रह बाई पंद्रह फीट पे लगाई जाती है इस वैरायटी को, और इसकी जो हाइट जाती है पंद्रह से बीस फीट, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह अठारह फीट तक इसकी हाइट जाती है हमारे पौधे की।
जी श्री कृष्ण जी। जी।
आम्रपाली जैसा इसका गुण है बढ़ने में,
जी हाँ, पंद्रह बाई पंद्रह पे आप इनको लगाए जा सकते हैं। हाइट का आपने इनको बता दिया।
लगा सकते हैं।
और क्या खास बात इसमें, क्या सावधानी रखनी चाहिए उन्हें?
सावधानी इसमें सर पानी का मैंने जहाँ भी देखा लोगों के यहाँ जो पौधे मरने का जो पाँच परसेंट मैं बता रहा हूँ, वहाँ ज़्यादा पानी दे रखा है लोगों ने, तो ज़्यादा पानी नहीं दे, उसके लिए हमने एक सीधा सा एक फॉर्मूला बना रखा है पानी देने का, भाई पानी कब देना चाहिए पौधे में।
जी। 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 जी।
तो हमारे सदाबहार वेराइटी जहाँ लगाई हुई है, पौधा लगा हुआ है, वहाँ पे एक इंच तक खोद के देखें, अगर उसमें नमी बनी हुई है तो पानी नहीं दे, चाहे पंद्रह दिन हो जाए।
जी। जी। जी।
और अपनी खुरच के देखा वहाँ पे कोई रेतीली मिट्टी है, वहाँ पे खुरच के देखा दो दिन में अगर सूखा है तो दो दिन में बाद ही पानी दें, दो दिन में पानी दे दें, मतलब फिर पंद्रह दिन का इंतजार नहीं करें।
जी हाँ।
अगर आप ऐसे पानी का सिस्टम रखेंगे, ऐसे पानी लगाएंगे तो पौधा बहुत अच्छी तरह ग्रोथ करेगा, बहुत अच्छी तरह विकास करेगा और पौधे मरेंगे भी नहीं।
श्री किशन जी, एक और दर्शक हैं जो कि आपसे रूबरू होना चाहते हैं अपने सवाल के साथ।
अच्छा चल
जी राम राम साहब।
राम राम सा।
जी।
साहब यूं है कि हमारे गांव में एक तो मिट्टी है अड़ी और उठे अगर आम ट्यूबवेल में खारो पानी है तो मैं अगर मैं मैं अगर देनी चाहूँ तो हो सके आम वगैरह अगर आरओ प्लांट वगैरह लगाने।
जी। आरओ प्लांट वगैरह लगाकर कुछ करके क्या वहां पे आम लगा सकते हैं श्री कृष्ण
हाँ हाँ।
लगा सकते हैं सर, आरओ प्लांट लगा के लगा सकते हैं आप, उसमें मल्चिंग कर दें, मतलब पानी की समस्या है आपने तो पानी जैसे खारा पानी है तो उसको आप ये कर सकते हैं, एक तो फार्म पॉन्ड बना ले, जो फार्म पॉन्ड बनता है आजकल वो बना ले, तो बारिश का पानी उसमें रोक लें कुछ टाइम तक, तो आप उससे काम चला ले।
जी। जी।
बाकी उसके बाद आप आरओ लगा के, और जैसे आजकल तो नई नई तकनीक आ गई, वो
जी हाँ, मतलब खारा पानी से ना करें और कोई दूसरी विधि से आरओ लगा के या किसी भी तरीके से करेंगे तो काम हो जाएगा, एक और दर्शक हैं इस समय जो कि बात करना चाहते हैं आपसे।
हो जाएगा आपका मिल्चिंग करें। हाँ
जी राम राम साहब। सुन, सुन पा रहे हैं आप हमारी आवाज?
हेलो।
जी प्रश्न पूछिए।
हाँ हाँ सर, मैं ये कह रहा था कि मैंने आम का पेड़ लगाया, दस साल का हो गया वो,
जी जी
काफ़ी अच्छा मज़बूत हो गया, लेकिन उसे फल फूल कुछ नहीं आता।
जी
हाँ हाँ, हो सकता है।
जी हाँ, ये समस्या हो सकती है। श्री किशन जी बताइए।
उसका कारण ये रहा सर, आपने वो देसी पौधा है वो ग्राफ्टेड, ग्राफ्टिंग नहीं हो पाई थी उस पर, आपने कहीं जैसे फल खा के उसको लगा दिया, वो पौधा है तो उसका पूरा भी जब तक उसका जीवन चक्र पूरा नहीं हो जाएगा तब तक उसमें फल नहीं आएंगे सर।
जी। जी।
देसी पौधे में 10-12 साल बाद फल आते हैं।
जी। तो राम राम सा में एक बार फिर से वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम वापस लौटेंगे और बात करेंगे कुछ और रसीले आमों की। तब तक देखते रहिए A1TV। ना खत ना संदेश ना कोई पैगाम भेजिए, अभी मीठे फलों का मौसम है, सिर्फ आम भेजिए। जी हाँ, आम दोस्ती की पहचान होती है। अगर आपको किससे दोस्ती करनी है तो आपको आम का पेटियां या आम का उपहार उन्हें भेजिए। जी हाँ, एक और दर्शक है इस समय जो कि इस रसीले एपिसोड में एक सवाल करना चाहते हैं। जी नमस्कार, राम राम साहब।
हाँ सर।
जी
हेलो।
जी प्रश्न पूछिए, सुन पा रहे हैं हम आपकी आवाज को।
सर मैंने दो आम के पेड़ लगाया तो एक तो मर गया और एक जो जिंदा है उसमें काफी आम लगे लेकिन सारे झड़ गए, दो तीन आम बचे सिर्फ।
कहां से बोल रहे हैं आप?
मैं जोधपुर से बोल रहा हूँ सर।
जोधपुर से बोल रहे हैं। श्री किशन जी, एक पेड़ तो इनका खत्म हो गया, दूसरे पेड़ में फल नहीं लग रहे हैं, गिर जाते हैं, क्या करना चाहिए इन्हें?
हाँ, इसमें आपने जब बोर आया था उस टाइम एक स्प्रे होता है, वो चाचा लग जाता है, पाउडर मिल्ड्यू जो उसको बोलते हैं अंग्रेजी में, वो लग जाता है, तो उसका स्प्रे करना चाहिए था आपको।
जी। जी।
केराथेन आता है एक, तो उससे आपके ज़्यादा से ज़्यादा फल रुकते हैं।
जी।
और अब तो आप उसमें खाद वाद डालिए, गोबर की खाद डालिए, जो बच रहे हैं उसको बचाइए और उनको आगे विकसित करवाइए। बाकी अब अगले साल ध्यान रखना, जब भी बोर आए, फ्लावरिंग हो, उस टाइम आप बायोस्टिन का स्प्रे करवा देना उस पर, तो ज़्यादा से ज़्यादा फल रुकेंगे आपके।
जी। जी हाँ, और अगली बार तक तो अगर आप सदाबहार आम भी ले लेंगे तो और ज़्यादा अच्छा रहेगा, जो कोई दो तीन साल बाद आपको इस प्रकार की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक और दर्शक हैं इस समय जो कि आपसे बात करना चाह रहे हैं। जी राम राम साहब।
राम राम सर।
जी
सर हाँ, Kota Rajasthan से बोल रहे हैं, सत्यनारायण सुमन।
जी सत्यनारायण जी, बहुत बहुत स्वागत आपका। पूछिए, प्रश्न पूछिए।
ये जो सदाबहार आम है इसके बारे में जा, जानकारी।
जी, क्या जानकारी चाहते हैं आप?
ये सर ये कहाँ उपलब्ध है?
हाँ, मैं बता देता हूँ, पूरी जानकारी बता देता हूँ, उपलब्ध भी जहाँ होगा वो भी बता देता हूँ।
जी हाँ, जी।
ये गिरधरपुरा गाँव है मेरा, तहसील लाडपुरा में, जिला Kota में पड़ता है गिरधरपुरा गाँव।
जी।
और इसकी जो सदाबहार आम की जो आप जानना चाहते हो जानकारी, ये एक ऐसी नई वैरायटी है, अभी सबसे टॉप वैरायटी है, मतलब जो बार बार फल देगी, पूरे साल भर फल देगी।
जी।
इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह है। और छोटे पौधे पे फल आना शुरू हो जाएगा।
जी।
इसको जैसे पहले कहते थे लोग, कहावत बना रखी थी कि बाप लगाता था बेटा फल खा पाता था आम का, पर हमने इसमें ऐसे ऐसे प्रयोग किए, वैज्ञानिकों ने भी किया, हमने भी किया।
जी।
आज खुद लगाओ और खुद इस पर आम खा सकते हो, पौधा खुद लगाओ और खुद आम खा सकते हो।
जी।
इसके बाद भी आप जैसे लोगों की जो शहर में रहते हैं उनकी एक सवाल आया कि भाई हम भी आम लगाना चाहते हैं पर हमारे पास ज़मीन नहीं है, हम आम लगाएं और आम का फल चखना चाहते हैं, देखना चाहते हैं कैसे होता है।
जी। जी।
तो उन लोगों के लिए फिर हमने प्रयोग किया। आज उन लोगों को हम गमले में फल खिला रहे हैं, उनसे बोल दिया भाई आपके ज़मीन नहीं, कोई बात नहीं, आपकी बालकनी में पौधा गमला रखी है, इस पर आम आएंगे, आप आम कैसे आता है, कैसे उगता है, कैसे पकता है, उसको खा सकते हो आप।
जी।
तो गमले में भी लगा कर फल खाया जा सकता है।
मतलब गमले में भी लगा सकते हैं इस आम को। एक और दर्शक हैं इस समय जो कि आपसे बात करना चाहते हैं। जी राम राम साहब, सुन पा रहे हैं हमारी आवाज?
हेलो।
जी।
हाँ राम राम सा।
जी।
हाँ मैं जोधपुर से डॉक्टर मीना परिहार बोल रही हूँ।
जी मीना जी, बहुत बहुत आभार आपका, आपने फोन किया हमें।
हाँ ऐसा है कि अ, अपना खेत है ये देसुरी के पास में गार्डनर हाउस में।
जी।
वहाँ मैंने नींबू के 500 पौधे लगा रखे हैं वैसे।
जी।
तो एक तो उनके रख रखाव के बारे में जानकारी चाहिए मुझे और आम के अगर लगाएं और जैविक खेती के बारे में जानकारी चाहिए मुझे।
जी। जी। डॉक्टर मीनू अपने खेत में नींबू लगा चुकी हैं, लेकिन अब आम लगाना चाहती हैं, तो क्या वो लगा सकती हैं और किस प्रकार से उन्हें शुरुआत करनी चाहिए? लेकिन वो जैविक विधि से लगाना चाहती हैं। बहुत अच्छा आपका प्रयास है और बहुत अच्छा काम करने जा रही हैं आप।
हाँ,
जी।
जैविक का बहुत अच्छा कर रहे हैं आप, कर रहे हैं तो, और हम भी हम सलाह देंगे कि नींबू को भी आप जैविक ही रखें और जैविक बना के मार्केट में देंगे तो लोगों को अच्छा स्वास्थ्य मिलेगा।
जी।
तो आम के लिए पहले तो मैं आपके नींबू के लिए बता दूं, नींबू में निड़ाई गुड़ाई करिए, टाइम टू टाइम कटाई छटाई करिए, उसमें अगर कोई कीड़े बीमारी हो तो उसका जैविक ही जो कीटनाशक आते हैं उन्हीं का स्प्रे करें, केमिकल नहीं डालें।
जी। जी। जी।
ये तो आपका नींबू का हो गया।
जी।
आप अब नींबू आपका चल रहा है वहाँ अच्छा, तो हमारा सदाबहार आम भी लगा सकते हो या दूसरी कोई और भी वैरायटी आप जो चाहें वो लगा सकते हो।
जी।
आपका आराम आम आपकी ज़मीन में आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी।
जी। एक और दर्शक हैं इस समय जो कि फोन लाइन पर मौजूद हैं, समय बहुत कम बचा है, आप सभी लोगों से निवेदन है कृपया संक्षेप में प्रश्न पूछें। जी राम राम साहब।
राम राम।
जी।
अरे आम की ग्राफ्टिंग करवानी है Jaipur में, किससे संपर्क करना पड़ेगा?
Jaipur से बोल रहे, Jaipur में कहां से बोल रहे हैं आप?
Jaipur में सोडाला एरिया में रहता हूँ।
सोडाला एरिया में रहते हैं और ग्राफ्टिंग करवाना चाहते हैं। किस तरीके से किशन जी क्या सलाह देंगे इन्हें आप?
हाँ,
कौन सी वैरायटी ग्राफ्टिंग करवाना चाहते हो आप?
वो
कौन सी, कौन सी?
सोडाला
नहीं, सोडाला हो तो गांव है, पर वैरायटी कौन सा वैरायटी के आम चाहते हो ग्राफ्टिंग करवा के? आप ग्राफ्टिंग करवा के उस
कोई से भी उसमें जिसमें हो जाए वो।
हाँ करवा देंगे, हम करवा देंगे, आप हमारे संपर्क कर लेना बाद में, करवा देंगे, आपकी ग्राफ्टिंग करवा देंगे।
जी हाँ, जिस, जी। जी हाँ। जी हाँ, इस कार्यक्रम के बाद एक बार ये अपना नंबर बोलेंगे कार्यक्रम के अंत में, वो नंबर आप एक बार नोट कर लीजिएगा, अपने पास लिख लीजिएगा, जिससे कि आप जब भी इनसे पूछना चाहें तो ये आपको बता देंगे कि ग्राफ्टिंग किस प्रकार से हो सकती है, कहाँ हो सकती है। जी श्री कृष्ण जी, आगे बताइए, क्योंकि समय बहुत कम होता जा रहा है।
हाँ सर,
जो भी आप सलाह देना चाहते हैं मैं चाहूंगा कि देते रहें आम के बारे में, आपके आप पेड़ों के बारे में या दूसरे भी कई पेड़, क्योंकि आप काफी समय से नर्सरी लगा रहे हैं, घर के पेड़ों के रखरखाव के लिए भी आप क्या कहना चाहेंगे, मैं चाहूंगा बता दें आप।
मैं पहले तो किसान भाइयों से कहना चाहता हूँ, किसानों को आगे आके ये सब्सिडी वगैरह जो है इनके चक्कर में नहीं पड़ के अपनी लगन और मेहनत से काम करना चाहिए।
जी। जी। जी।
मैं भी कोई कहीं से पढ़ा लिखा, ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ, बहुत कम पढ़ा लिखा हूँ, एक गरीब परिवार से हूँ, साधारण किसान हूँ, तो मैं ये काम कर सकता हूँ।
जी।
तो आप किसान लोग भी अगर चाहें तो क्या नहीं कर सकते हैं। हमारे जो छप्पन कृषि वैज्ञानिक है, वो जो किसान वैज्ञानिक है, उन्होंने सबने अलग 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 क्षेत्रों में काम करके आज सब अच्छा रोजी रोटी चल रही है उनकी।
जी हाँ।
तो किसान भाइयों से मैं यही कहूँगा कि लगन और मेहनत से कोई भी काम करिए और सब्सिडियाँ चक्कर ये सरकार की जो है योजनाएं, इनको नहीं करके एक अपने हिसाब से काम करें तो ज़्यादा ठीक रहेगा।
जी। एक और दर्शक है इस समय जो कि हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं, बात करना चाहते हैं आपसे। मैं एक बार फिर गुजारिश कर रहा हूं, समय बहुत कम है, कृपया संक्षेप में अपने प्रश्न पूछें। जी राम राम साहब।
राम राम साहब।
जी।
जी मैं ये पूछना चाहती हूँ कि मुझे कुछ मैंने फूलों के पौधे लगा रखे हैं, जैसे गुड़हल का पौधा लगा रखा है, तो गुड़हल के जो दो तीन तरीके के पौधे हैं वो सारे लगा रखे हैं, लेकिन उनके ऊपर कीड़ा लग जाता है, फूल नहीं लगते हैं।
जी। कहां से बोल रही हैं आप?
मैं Bharatpur Rajasthan.
Bharatpur Rajasthan से बोल रही हैं और गुड़हल के पेड़ों पर कीड़ा लग जाता है। संक्षेप में चाहूंगा कि आप उन्हें जवाब दें।
हाँ, वो सफ़ेद सफ़ेद सा कीड़ा लगता है, उसको मिलीभग बोलते हैं।
जी। जी।
उसके लिए आप पहले से जब संभावना हो, ये बरसात के बाद लगता है ज़्यादातर, तो उसमें आप एक मोनोक्रोटोपास आता है या फिर रोगोर आता है, डाइमोथेट आता है, उसका स्प्रे करते रहें तो कीड़ा नहीं लगेगा और आपके अच्छे फूल खिलेंगे, अच्छा रहेगा।
श्री कृष्ण जी, आपने पढ़ाई छोड़ी, ग्यारहवीं तक, फर्स्ट ईयर तक आपने पढ़ाई की, बीएससी कर रहे थे, आपने पढ़ाई छोड़ी, उसके बाद खेती में तरह तरह के इनोवेशन करने लगे। जिस समय आप इनोवेशन कर रहे थे उस समय लोग आपको हतोत्साहित कर रहे थे, आपको पागल कह रहे थे, लेकिन आज, आज आपके जज्बे को सलाम करते हैं। आज आपके लिए आपके पास में इस समय पर कोलकाता से, पूना से, मध्य प्रदेश से, भोपाल से और न जाने कितनी जगह से आपके पास फोन आ रहे हैं। इसके अलावा लाखों लोग आपको देख रहे हैं। कैसा लग रहा है आपको आज टीवी पर बैठकर?
सर मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है। मेरे को इस जो सदाबहार आम है इससे मेरे को रोजी रोटी तो मिल ही रही है, पर मेरे को सम्मान इतना मिल रहा है, लोग कहते हैं कि सदाबहार आम वाले हैं, इनको नेशनल अवार्ड मिला है, हमारे साथ फोटो खिंचवाइए, ये करिए। और ये अपने यहाँ भारत से नहीं, भारत से बाहर भी इतने फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा जो चाहते हैं हमसे, कभी जानकारी चाहते हैं, हम पौधे चाहते हैं, जानकारी चाहते हैं, हर जगह से, पाकिस्तान से, कतर से, इराक, इराक, कुवैत, कतर, अपना अमेरिका, इटली, हर जगह से फ़ोन है, रूस, जापान, हर जगह से फ़ोन आ रहे हैं और पौधे मांग रहे हैं सब, पर हमारे पास थोड़ी साधन सुविधा की कमी है, इसलिए पौधे पर्याप्त नहीं दे पा रहे हैं।
जी। जी।
आगे धीरे धीरे करके करेंगे, आगे इनको लोगों की जो पूर्ति करेंगे, जैसा होगा वैसा करते रहेंगे धीरे धीरे।
श्री किशन जी, आपके जज्बे को सलाम, आपकी मेहनत को सलाम, आपको, आपने जो मेहनत की उसका प्रतिफल आपको इस समय पर मिल रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे स्टूडियो में पधारे, आपने हमारे सभी दर्शकों के सवालों का जवाब दिया। मैं धन्यवाद देना चाहता हूं उन दर्शकों को भी जिन्होंने हमें इतना प्यार और आशीर्वाद दिया कि आज हम इस ऊंचाई पर पहुंचे हुए हैं। बहुत जल्द हम अब इसके 200 एपिसोड पूरे करने जा रहे हैं। धन्यवाद देना चाहूंगा उन किसानों का भी जिन्होंने फ़ोन करने का प्रयास किया परंतु वो हम तक नहीं पहुंच पाए, क्योंकि हमारी फ़ोन लाइंस बहुत व्यस्त रहती हैं। ये आप ही लोगों के प्यार का परिणाम है। और इस समय समय है आप लोगों से इजाज़त लेने का। अगले सप्ताह फिर मिलेंगे किसी नए सब्जेक्ट के साथ। आज ही के दिन, आज ही के समय देखते रहिए A1TV।